स्वागत है आप सभी मित्रों का एक बार फिर हमारे YouTube channel study point में। जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये कोई पेपर है और ये पेपर आपका है एग्रीकल्चर और जो आपका प्रदर्शक रेशम और पशुपालन विभाग में जो आने वाला है, ये सारा इसका कंक्लूजन है, ठीक है। और ये प्रीवियस ईयर का पेपर है जो कि आपको काफ़ी हेल्प करने वाला है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों तक पहुँचाइए, क्योंकि ताकि उनको भी थोड़ा मदद मिल सके इससे। आज हम इस पे, पेपर को हम सिर्फ 50 क्वेश्चन तक सॉल्व करेंगे, बाकी के 50 क्वेश्चन हम अगले वीडियो में देखेंगे। और जिन जिन को पीडीएफ चाहिए होगी वो हमसे संपर्क कर सकता है और पीडीएफ का लिंक जब हमारे 100 क्वेश्चन पूरे हो जाएंगे तो हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे देंगे। उसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप का नंबर भी देंगे, जहां आपके लिए हम वहाँ हमारी हमारी जो उत्तराखंड से संबंधित जो है डेली क्विज़ होती है और आपका जो साइंस की क्विज़ अलग से की जाती है, उत्तराखंड की अलग से क्विज़ की की जाती है। तो ऐसी क्विज़ें उस ग्रुप में होती रहती है और आपको वहाँ पीडीएफ वगैरह भी हम प्रोवाइड करते रहते हैं समय समय पे करंट अफेयर वगैरह की, ठीक है। तो इसमें हम 50 क्वेश्चन हम देख रहे हैं, तो शुरू करते हैं आज की जो ये वीडियो है उसका पहला क्वेश्चन है हमारा, जो प्रीवियस ईयर का पेपर है हमारा। निम्न में से किस कोशिका में केंद्रक नहीं होता है? निम्न में से किस कोशिका में केंद्रक नहीं होता है? पहला क्वेश्चन है आपका, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका सी, आरबीसी कोशिका में जो है केंद्रक नहीं होता है। जिनको हिंदी समझ में नहीं आती वो इंग्लिश की साइड भी देख सकते हैं, इसीलिए दोनों साइड का आपके सामने पेपर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा सेकंड क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसके द्वारा उच्चतम स्तर की बहुरूपता प्रदर्शित की जाती है? यानी कि which of the following shows highest degree of highest degree of polymorphism, ठीक है, यानी कि बहुरूपता किसमें सबसे ज़्यादा प्रदर्शित की जाती है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका option D, Cyanophora. Important question है, आप नोट कर सकते हैं इसको, या आप जब हमारे सौ क्वेश्चन पूरे हो जाएंगे तो आप इसकी पीडीएफ के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन हमारा सही संबंध है, यानी कि इन ऑप्शंस में से सही संबंध किसका है? K P equal to K C R T, ठीक है, डिग्री डेल्टा एन। तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। इसको सॉल्व करने में काफ़ी टाइम लगेगा क्योंकि ये आपके फिजिक्स के क्वेश्चन है, तो उनको काफ़ी टाइम लगेगा, वीडियो लंबी हो सकती है, इसलिए आप अपनी तरफ से या हम इसको अलग से कभी आपके सामने सॉल्व करके रखेंगे इन जो फिजिक्स के क्वेश्चन है, ठीक है। चौथे क्वेश्चन पे चलते हैं। दो असमांतर सदिशों ए तथा बी का परिणाम परिमाण क्रमशः ए तथा बी है, तो निम्न में से कौन सा सदिश संबंध सदैव लागू होगा? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है पांचवा, निम्नलिखित में से कौन सा एक डूबने से मृत्यु वाले मामले में सहायक है? यानी कि जब डूबने से मृत्यु होती है किसी की, कोई सुसाइड कर लेता है, नदी में छलांग लगा देता है, तो इनमें से कौन सा एक प्रमुख चीज़ है जो डूबने से मृत्यु वाले मामले में सहायक होती है? तो ये आपका डाइटम, इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका डाइटम सी। ठीक है, नेक्स्ट है Birbal Sahni institute of palaeobotany स्थित है। जो बीरबल साहनी का पेलियोबॉटनी इंस्टीट्यूट है वो कहाँ स्थित है? तो ये आपका है लखनऊ में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है पॉलीटीन गुणसूत्र पाए जाते हैं। पॉलीटीन गुणसूत्र पिछला जो पेपर मैंने सॉल्व कराया था आपके सामने प्रीवियस ईयर का, उसमें भी आपके पॉलीटीन गुणसूत्र है, उसमें हमने आपको बहुत अच्छे से बताया है कि पॉलीटीन गुणसूत्र क्या होते हैं। ठीक है, जिनको नहीं पता हमने यहाँ पे तीन चार क्वेश्चन सॉल्व करा चुके हैं पहले, आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर हैं, इनको आप देख सकते हैं। तो पॉलीटीन गुणसूत्र पाए जाते हैं, तो पॉलीटीन गुणसूत्र पाए जाते हैं आपके ऑप्शन सी इसका हो जाएगा ड्रोसोफिला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंडिगो डाई है। ठीक है, इंडिगो डाई यानी कि आपको पता है कि डाई क्या होती हैं, बहुत प्रकार से होते हैं, यानी कि जो रंजक होते हैं आपके, जो रंग करने के काम आते हैं वो डाई, इंडिगो डाई है। तो वो डाई क्या होती है, इंडिगो डाई ये होती है आपकी ऑप्शन डी इसका हो जाएगा वाट डाई होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नौवां, प्रकाश के अपवर्तन के कारण निम्न में से कौन सी भौतिक राशि नहीं बदलती है? प्रकाश के अपवर्तन के कारण निम्न में से कौन सी भौतिक राशि नहीं बदलती है? तो ये आपका जो आपका फ्रीक्वेंसी है, जो आवृत्ति है आपका, ये कभी नहीं बदलती है प्रकाश के अपवर्तन के साथ में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दसवां, फॉस्जीन का रासायनिक नाम है। फॉस्जीन का रासायनिक नाम है, chemical name of phosgene is, तो केमिकल नेम है आपका फॉस्जीन का, ये है आपका कार्बोनिल क्लोराइड, इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, कार्बोनिल क्लोराइड। नेक्स्ट है ग्यारहवां क्वेश्चन, जब बीजाणुधानी एक कोशिका से बनती है तो कहलाती है, यानी कि एक कोशिका, ओनली वन सेल से अगर आपके बीजाणुधानी बन रही है, ठीक है, तो उसको क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है आपका ऑप्शन डी लेप्टो स्पोरेंजिएट। ठीक है, लेप्टो स्पोरेंजिएट इसको कहा जाता है जब सिर्फ एक सेल से इसका निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह क्वेश्चन, विघटनकारी चयन परिणाम देता है। विघटनकारी चयन परिणाम देता है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका बी, आपका सिम्पैट्रिक प्रजातिकरण। ठीक है, सिम्पैट्रिक प्रजातिकरण या सिम्पैट्रिक प्रजातिकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका तेरहवां, निम्न में से किस समूह की उपस्थिति से बेंजीन वलय इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन के प्रति सक्रिय हो जाता है? मैंने जैसे कहा कि इसमें सारे क्वेश्चन का कंक्लूजन है, जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री आपका, ठीक है, बायो, एग्रीकल्चर, ये सब इसमें मिक्सअप है। तो ऐसे ही पेपर आपका होने वाला है इन चीज़ों का, तो ध्यान से देखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि और लोगों को भी मदद मिल सके। तेरहवां क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किस समूह की उपस्थिति से बेंजीन वलय इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन के प्रति सक्रिय हो जाता है? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका O H minus O H, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौदहवां, नाभिक के अंदर बीटा क्षय की प्रक्रिया को दिखाया जा सकता है। नाभिक के अंदर बीटा क्षय की प्रक्रिया को दिखाया जा सकता है, तो ये दिखाया जा सकता है आपका option A, N arrow P plus electron plus variance. Next है पंद्रह क्वेश्चन है, निम्न में से सिल्वर नाइट्रेट जांच किसके लिए होती है? जो सिल्वर नाइट्रेट जांच होती है वो किसके लिए होती है? ठीक है, तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा एल्यूमिनियम फॉस्फाइड जहर की। जो एल्यूमिनियम फॉस्फाइड फॉस्फाइड का जहर होता है उसके लिए जांच होती है आपकी सिल्वर नाइट्रेट की। किसी ने ऐसा जहर खा लिया कि जिसमें एल्यूमिनियम फॉस्फाइड है उस जहर में, तो उसके लिए हम जांच करेंगे किसकी, सिल्वर नाइट्रेट की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सोलह क्वेश्चन, जाइगोपेरिक अवस्था मिलती है। ठीक है, एब्जाइगोपेरिक अवस्था मिलती है, एब्जाइगोपेरिस या जाइगोपेरिक अवस्था मिलती है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा डी, कुकरबिटेसी कुल में। जो आपका कुकरबिटेसी कुल होता है उसमें मिलती है आपकी जाइगोपेरिक अवस्था। नेक्स्ट है आपका सत्रहवां क्वेश्चन, हॉट स्पॉट जैव विविधता का सिद्धांत दिया गया था। जो हॉट स्पॉट आपने सुना होगा कि ये जैव विविधता के क्या है, हॉट स्पॉट है, ठीक है। तो ये सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो ये किया था आपके ऑप्शन ए नॉर्मन मेयर द्वारा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा जा चुका है हॉट स्पॉट जैव विविधता का सिद्धांत, ठीक है, नॉर्मन मेयर द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है अठारहवां, दुर्बल अम्ल और इसके सॉल्ट के लिए पीएच का मान है। दुर्बल अम्ल और इसके सॉल्ट के लिए पीएच का मान है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीसवां, एक एम द्रव्यमान का कण आर त्रिज्या के क्षैतिज वृत्त में के स्लैश आर स्क्वायर के अभिकेंद्र बल के अंतर्गत गति कर रहा है, जहां के एक नियतांक है। इस कण की कुल ऊर्जा होगी, तो इस कण की कुल ऊर्जा क्या होगी? फिजिक्स का क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करना पड़ेगा। आप अभी इसका आंसर देख दीजिए, हम अलग से इसको सॉल्व करके आपके सामने रखेंगे। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका सी ऑप्शन।
बीसवां क्वेश्चन है, धारा दो सौ तिरानवे सीआरपीसी के तहत किसे सरकारी वैज्ञानिक विशेषज्ञ नहीं माना जाता है? जो आपका धाराएँ होती हैं वो क्या होती हैं? अनुच्छेद अलग होता है, आपकी धाराएँ अलग होती है। धारा क्या होती है? जो आपका इंडियन पेनल कोड है उसमें जैसे हमारे संविधान में धाराएँ हैं, ऐसी इंडियन पेनल कोड यानी कि आईपीसी में क्या होती हैं? धाराएँ होती हैं। आपने सुना होगा इस धारा के अंतर्गत इसको ये सज़ा दी जाती है, इस धारा के अंदर ये सज़ा दी जाती है, ठीक है। तो ये होती है आपकी धारा। एक होता है आपका आईपीसी और एक होता है आपका सीआरपीसी। आईपीसी क्या होता है? इंडियन पेनल कोड, जो 1860 से अभी तक चल रहा है, जो मैकॉले ने उस टाइम दिया था इंडियन पेनल कोड, ठीक है। सीआरपीसी क्या होता है? ये होता है आपका क्रिमिनल पेनल कोड सीआरपीसी। जो आईपीसी होती है उसके अंतर्गत पुलिस काम करती है। देखा होगा आपने, कोई भी क्रिमिनल होता है तो उसको बोला जाता है कि आपके इन इन धाराओं के अंतर्गत आपके आप पे ये है, ये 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 धाराएँ आपके ऊपर लगाई गई हैं, इन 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 धाराओं में आप क्या होएगे, मुजरिम हो, ठीक है। जब मुजरिम होता है तो उसके बाद आपका मुलजिम होता है, उसके बाद सीआरपीसी जब कोर्ट में जाता है तो कोर्ट करता है आपका सीआरपीसी, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, समझने लायक चीज़ें हैं। तो के तहत किसी सरकारी वैज्ञानिक विशेषज्ञ नहीं माना जाता है, तो ये नहीं माना जाता आपका मुख्य चिकित्सा अधिकारी को, ठीक है। सरकारी वैज्ञानिक विशेषज्ञ नहीं माना जाता मुख्य चिकित्सा अधिकारी, जो सीएमओ होता है हर डिस्ट्रिक्ट का, तो इसको नहीं माना जाता है। नेक्स्ट है साइटोक्रोम है, तो साइटोक्रोम क्या है? एक कंजुगेट प्रोटीन होते हैं, यानी कि संयुक्त प्रोटीन होते हैं आपके साइटोक्रोम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कार्टिसोल स्रावित होता है, जो कार्टिसोल होता है या कॉर्टिसोल होता है, ये स्रावित कहाँ से होता है? ठीक है, ये होता है आपके एड्रिनल से स्रावित होता है आपका कॉर्टिसोल या कार्टिसोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेईसवां, सबसे कम ट्रांस प्रभाव प्रदर्शित करता है, सबसे कम ट्रांस प्रभाव प्रदर्शित करता है, तो ये करता है आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी ठोस गोले का उसकी स्पर्शी के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण होता है, तो ये इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जेफी टेस्ट किसकी पहचान के लिए होता है? जेफी टेस्ट किसकी पहचान के लिए होता है? तो जेफी टेस्ट हमेशा होता है मूत्र की। जब आपको दो ऑप्शन दिए जाते हैं, मूत्र और जो जो देखो लार है, पसीना है और आंसू है और मूत्र है। जेफी टेस्ट हमेशा आपका होता है ब्लड और मूत्र के लिए, ब्लड प्लस मूत्र, ठीक है, यूरिया और ब्लड के लिए। तो जेफी टेस्ट हमेशा किया जाता है दो चीज़ों के लिए। इसमें ऑप्शन एक है मूत्र, तो यहाँ पर मूत्र आपका सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अनावृत बीजों को किस प्रणाली में द्विबीजपत्री व एक बीजपत्री के बीच में स्थान दिया गया है? तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा बेंथम एवं हुकर की प्राकृतिक प्रणाली के अनुसार। ठीक है, नेक्स्ट है सर्टोली कोशिकाएं संबंधित होती हैं। तो सर्टोली कोशिकाएं क्या होती हैं? जो स्पर्म होता है शुक्राणुओं के पोषण के लिए संबंधित होती है आपकी सर्टोली सेल्स। आपने काफ़ी बार ट्वेल्थ तक सुना होगा सर्टोली सेल्स, सर्टोली सेल्स, तो ये होती हैं आपकी स्पर्म के पोषण से संबंधित, जो न्यूट्रिशन देता है ये स्पर्म को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिंसबर्ग अभिकर्मक है, हिंसबर्ग अभिकर्मक है, तो हिंसबर्ग अभिकर्मक आपका हो जाएगा six six H five S O two C L. ठीक है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। उनतीसवां क्वेश्चन, ध्वनि का वेग सामान्यतः गैसों की अपेक्षा ठोसों में अधिक होता है। ध्वनि का वेग सामान्यतः गैसों की अपेक्षा ठोसों में अधिक होता है, क्योंकि गैसों की तुलना में ठोसों का, इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठोसों का क्या होता है, घनत्व अधिक तथा प्रत्यास्थता अधिक होती है, घनत्व अधिक तथा प्रत्यास्थता अधिक होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसवां, निम्न में से मैथिल एमीन किससे क्रिया कर मैथिल आइसोसाइनाइड बनाता है? निम्न में से मैथिल एमीन जो है किससे रिएक्शन करके मैथिल आइसोसाइनाइड बनाता है? तो C S C L three plus K O S से मिलकर के ये क्या बनाता है आपका, मैथिल आइसोसाइनाइड बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फर्स्ट, निम्न में से कौन सा प्रकाश की कणिका सिद्धांत का समर्थन करता है? निम्न में से कौन सा प्रकाश की कणिका का सिद्धांत का समर्थन करता है? तो ये करता है आपका ऑप्शन बी, प्रकाश विद्युत प्रभाव। ठीक है, जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होता है वो इसका समर्थन करता है, कणिका सिद्धांत का समर्थन। नेक्स्ट क्वेश्चन है लेकार्ड का, लोकार्ड का विनिमय सिद्धांत संबंधित है। जो लोकार्ड का विनिमय सिद्धांत है, लोकार्ड प्रिंसिपल ऑफ एक्सचेंज, ठीक है, जो विनिमय सिद्धांत है, लेने देने का सिद्धांत है लोकार्ड का, वह किस संबंधित, किससे संबंधित है? तो ये है आपका साक्ष्य सामग्री के विनिमय से, यानी exchange of trace evidence material. जो साक्ष्य सामग्री होती है, एविडेंस होते हैं, उनके लेन देन से संबंधित आपका लोकार्ड का विनिमय सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन, चीड़ की कास्ट होती है, चीड़ की कास्ट होती है, तो ये होती है आपकी पिक्नोजाइलिक। जो चीड़ की कास्ट आपने देखोगी, जो उसका कास्ट होता है, यानी कि जो उसका कॉर्क होता है वो क्या होता है, जो उसका वुड होता है वो होता है आपका पिक्नोजाइलिक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हीमोफीलिया किसकी कमी से होता है? हीमोफीलिया किसकी कमी से होता है? जो फैक्टर आपका एट्थ होता है, फैक्टर एट्थ की कमी से होता है आपका हीमोफीलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्रेन एल्कोहल जाना जाता है, ग्रेन एल्कोहल जाना जाता है, तो ये जाना जाता है आपका इथाइल एल्कोहल के नाम से। जो ग्रेन एल्कोहल है इसको इथाइल एल्कोहल के नाम से भी जाना जाता है। छत्तीसवां क्वेश्चन, किसी बल को संरक्षित होने के लिए आवश्यक शर्त है। किसी बल यानी फोर्स को संरक्षित होने के लिए आवश्यक शर्त क्या होती है? तो इसका हो जाए आपका कर्ल एफ का मान शून्य होना चाहिए। जो कर्ल एफ होता है, कर्ल फोर्स होता है, उसका मान हमेशा क्या होना चाहिए, शून्य होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्लास टूटने का थ्री आर नियम संबंधित है। ग्लास टूटने का थ्री आर नियम संबंधित है, तो ये आपका रेडियल फ्रैक्चर से संबंधित है आपका ग्लास टूटने का थ्री आर नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झील में द्वितीयक स्तर के पोषी होते हैं। झील में द्वितीयक स्तर के पोषी होते हैं, तो ये होते हैं आपके जंतु प्लवक। ठीक है, जंतु प्लवक क्या होते हैं? द्वितीय स्तर के पोषी स्तर होते हैं, द्वितीय स्तर के पोषी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए डबल हेलिक्स प्रारूप की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार के सहभागी थे। जब डीएनए का डबल हेलिक्स आया था तो नोबेल पुरस्कार के सहभागी उसमें कौन-कौन थे? तो ये थे आपका वाटसन, क्रिक और विल्किस। इन तीनों ने क्या किया था? डीएनए डबल हेलिक्स का प्रारूप दिया था कि डीएनए क्या होता है, ऐसे द्विकुंडलन वाला होता है, डबल हेलिक्स वाला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षार धातुओं के हेलाइड्स का ठोस अवस्था में रंगीन होने का कारण है। क्षार धातुओं के हेलाइड्स का ठोस अवस्था में रंगीन होने का कारण, तो ये आपका एफ सेंटर हो जाएगा, यानी कि फोर्स या केंद्र का जो फोर्स होता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च आवृत्ति तरंगों पर संदेश सिग्नल की अध्यारोपण की प्रक्रिया कहलाती है। जब उच्च आवृत्ति होती है तो जब हाई सिग्नल का मैसेज आता है तो उसमें फ्रिक्वेंसी वेव कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? तो जब वो फ्रिक्वेंसी वेव्स आती हैं तो उनका अध्यारोपण की प्रक्रिया जो कहलाती है वो कहलाता है आपका मॉड्यूलेशन। आपने सोच सुना होगा कि मॉड्यूलेशन क्या होता है। तो ठीक है, जब फ्रिक्वेंसी हाई होती है तो जब उसका सिग्नल आता है तो उसका अध्यारोपण किया जाता है, तो उसे कहा जाता है आपका मॉड्यूलेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है बयालीसवां, स्याही की पंक्तियों की तुलना करने के लिए गैर विनाशकारी तरीका है। स्याही की पंक्तियों की तुलना करने के लिए यानी कि non destructive approach to compare, ठीक है, ink lines is done by, तो ये हो जाएगा आपका थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी। जो क्रोमेटोग्राफी होती है उसका एक पार्ट होता है आपका थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी। ठीक है, तो ये हो जाता है आपका स्याही की पंक्तियों की तुलना करने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेट्रोसिस्ट नहीं पाए जाते हैं। हेट्रोसिस्ट नहीं पाए जाते हैं, तो ये नॉस्टॉक में नहीं पाया जाता आपका हेट्रोसिस्ट, ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। टीकोइक अम्ल अनुपस्थित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीकोइक अम्ल अनुपस्थित होता है, तो टीकोइक अम्ल अनुपस्थित होता है आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। वायरस प्रभावित ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में, ठीक है, ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव आपके बैक्टीरिया होते हैं, तो जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होते हैं, वायरस होते हैं, उनमें पाया जाता है आपका टीकोइक अम्ल अनुपस्थित होता है। नेक्स्ट है, टिंचर आयोडीन है। टिंचर आयोडीन है, तो पोटेशियम आयोडाइड में आई टू का जलीय विलयन आपका क्या है, टिंचर आयोडीन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रव्यमान संख्या ए वाले नाभिक की त्रिज्या होती है, इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका बी। सैंतालीसवां प्रश्न है, पुलिस अनुसंधान और विकास ब्यूरो स्थित है, तो पुलिस अनुसंधान और विकास ब्यूरो स्थित है आपका नई दिल्ली में, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अड़तालीसवां क्वेश्चन है, एंथोसाइनिन पाए जाते हैं, तो एंथोसाइनिन पाए जाते हैं आपके जो आपका क्रोमोप्लास्ट होता है, वर्ण्य लवक होते हैं, उनमें पाया जाता है आपका एंथोसाइनिन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से डीएनए और आरएनए में ग्वानिन व साइटोसिन के बीच का बंध प्रकार है, तो ट्रिपल हाइड्रोजन बंध क्या होता है, साइटोसिन और हाइड्रोजन के बीच में हमेशा पाया जाता है, साइटोसिन और ग्वानिन के बीच में। ठीक है, ये पाया जाता है आपका ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड। पचासवां क्वेश्चन है आपका लास्ट लास्ट क्वेश्चन होगा आपका, इसमें से कौन सा गलत समीकरण है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका डी ऑप्शन। पचास के आगे हम अगली वीडियो में आपके सामने इसके क्वेश्चन रखेंगे ताकि वीडियो आपके सामने लंबी ना हो और जितने क्वेश्चन कराए गए आप या तो नोट कर सको या आपकी समझ में आ सके। ठीक है, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और वीडियो कैसी लगी, कहाँ पर गलती हुई, आप इसको कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। धन्यवाद, आगे भी बने रहेगा हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।